तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे poem HaveYouEarnedYourTomorrow। तो यहाँ पर कहा गया है कि क्या तुमने अपने कल को कमाया है। दोस्तों अब ये कैसे हो सकता है कि हम अपने कल को कमा सकते हैं? तो यहाँ पर असल में बताया गया है कि क्या तुमने कुछ ऐसा काम किया है कि कल तुम्हें लोग तुम्हारे अच्छे कर्मों के लिए याद रखें। तो दोस्तों यही इस पोएम का ओवरव्यू है और इस पोएम के राइटर है Edgar Guest. तो दोस्तों अब हम पोएम को स्टार्ट करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं महाराष्ट्र बोर्ड के इंग्लिश के सिलेबस को कंप्लीट कर रहा हूं। तो अगर आपको सभी चैप्टर के अपडेट्स चाहिए तो आप मेरे चैनल को Subscribe कर दें। तो चलिए अब पोएम को स्टार्ट करते हैं। तो पहली लाइन में पोएट कहते हैं is anybody happier because you passed his way. तो यहाँ पर पोएट हमसे सवाल करते हैं कि क्या कोई खुश है इसलिए क्योंकि तुमने उसका रास्ता साफ किया। मतलब कि यहाँ पर कहा गया है क्या कोई तुमसे इसलिए खुश है क्योंकि तुमने उसका प्रॉब्लम को सॉल्व किया। Does anyone remember but you spoke to him today. क्या तुम्हें कोई याद कर रहा है तुम्हारे अच्छे बातों के लिए? मतलब कि क्या तुमने किसी से इतना अच्छा बात किया है कि वो आज भी तुम्हें याद कर रहा हो। This day is almost over and its toiling time is through. तो यहाँ पर कहा गया है कि ये जो दिन है ये लगभग ख़त्म होने वाला है, ये जो मेहनत भरा दिन था वो लगभग ख़त्म होने वाला है। Is there anyone to utter now a kindly word of you. तो यहाँ कहा गया है कि ये दिन तो अब यानी कि आज का दिन तो अब ख़त्म होने वाला है, तो क्या तुमने किसी के साथ इतना अच्छा किया है जो तुम्हारा अभी आभार मान रहा हो। Did you give a cheerful greeting to the friend who came along. तो तुमसे जो फ्रेंड मिलने के लिए आया था क्या तुमने उसे चेयरफुल ग्रीटिंग दिया, मतलब कि क्या तुमने उसका अच्छे से welcome किया। और a churlish sort of howdy and then vanish in the throng. यहाँ पर अच्छे से बताऊँ तो यहाँ कहा गया है कि जो फ्रेंड तुमसे मिलने के लिए आया था क्या तुमने उसके साथ अच्छा व्यवहार किया या तुमने उसे इग्नोर कर दिया वैसे ही जैसे लोग भीड़ में देखकर दूसरों को इग्नोर कर देते हैं। Were you selfish pious and simple as you rushed along the way. तो जब तुम्हारा फ्रेंड तुमसे मिलने के लिए आया था क्या तुम सेल्फिश बन गए थे? मतलब जब तुम्हारा फ्रेंड तुमसे हेल्प मांगने के लिए आया था तो क्या तुमने उसका मदद किया या तुम रास्ता देखकर निकल गए, यानी कि तुमने उसका मदद नहीं किया। और is someone mighty grateful for deed you did today. तो यहाँ पर कहा गया है कि क्या तुमने आज किसी के साथ कुछ अच्छा कर्म किया कि वो तुम्हें ग्रेटफुल हो, यानी कि वो तुम्हें greetings they. Can you say tonight in parting with the days that slipping fast that you helped a single brother of many that you passed. तो यहाँ कहा गया है कि आज का दिन जल्दी ख़त्म हो रहा है। असल में दोस्तों यहाँ पर ये मतलब है कि जो लाइफ है वो जल्दी ख़त्म हो रहा है। तो इस लाइफ में क्या तुमने किसी एक इंसान की भी मदद की जो तुमसे मिलने के लिए आया था? फिर से बताऊं तो यहाँ पर कहा गया है कि आज का दिन बहुत जल्द ख़त्म हो रहा है, तो आज जितने भी लोग तुमसे मिलने के लिए आए थे और हेल्प मांगने के लिए आए थे तो क्या तुमने उसका मदद किया? Is a single heart rejoicing over what you did और सेड। क्या कोई एक ऐसा एक दिल है जो खुश हो तुम्हारे बोल से या तुम्हारे कर्म से?
Does a man whose hopes were fading now with courage look ahead. क्या कोई एक ऐसा इंसान है जो अपना होप यानी कि वो अपने आशा को खो रहा था, लेकिन तुम उसके पास गए और तुमने उसे संभाला, यानी कि तुमने अपने बोल से या अपने कर्म से उसे संभाला और अब उसके अंदर साहस आ गया है। तो क्या कोई ऐसा एक इंसान है? Did you waste the day or lose it, was it well or solely spent. तो क्या तुमने आज का दिन पूरा बर्बाद कर दिया या तुमने इस दिन में कुछ अच्छा काम किया? Did you leave a trail of kindness or a scar of discontent. क्या तुमने आज के दिन किसी के साथ काइंडनेस वाला काम किया, यानी कि क्या तुमने आज के दिन काइंडनेस का छाप छोड़ा या तुमने लोगों को डिससेटिस्फाई किया? As you close your eyes in slumber do you think that God would say. Slumber मतलब होता है सोना। तो यहाँ पर कहा गया है कि रात में तुम जैसे ही अपने आँखों को बंद करोगे सोने के लिए, तो क्या गॉड तुमसे ये कहेंगे you have earned one more tomorrow by the work you did today. तो क्या गॉड तुमसे कहेंगे कि तुमने एक और दिन कमाया है अपने अच्छे कर्मों से, यानी कि तुमने आज अच्छे अच्छे काम किया है और इससे तुम्हारा एक दिन आगे बढ़ गया है। तो दोस्तों यहीं पर ये पोएम एंड होता है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये पोएम लाइन बाय लाइन समझ में आ गया होगा। और हाँ दोस्तों, मेरा एक और चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप जाए और उस चैनल को चेक करें, क्योंकि वहाँ पर मैं स्टूडेंट से रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ।